So January to April 2024 cue cards और इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे कि जो रिसेंटली पूछा गया है पार्ट वन का टॉपिक, तो वो टॉपिक आपके साथ मैं शेयर करूंगा और उनके सैम्पल आंसर्स। सो अगर आप भी एग्जाम देने वाले हैं the month of January, February, March और अप्रैल, तो हो सकता है कि ये पार्ट वन के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएं। So let's begin. शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि अगर आप मेरा complete PDF plus intro questions, cue cards और फॉलोअप्स इनके सैम्पल आंसर्स अगर आप चाहते हैं जनवरी टू अप्रैल 2024, तो उसके लिए आप मेरी एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, Arun IELTS classes. अगर आपके पास आईफोन है तो डाउनलोड करें क्लास प्लस एप्लीकेशन। और for more information you can also text me on my WhatsApp. अगर आपको कंप्लीट जनवरी टू अप्रैल 2024, इवन जो पीछे भी जो सितंबर टू दिसंबर 2023 के भी जो सैम्पल आंसर्स हैं वो भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, राइट। और इस वीडियो का, इस सैम्पल आंसर का पीडीएफ फ्री में आप डाउनलोड कर सकते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल से। Link is in the description below. So let's begin. Part one topic is fish. सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा, why do people go fishing. इस वीडियो में आपको बता दूं कि मैं आपके साथ दो आंसर्स आपके साथ मैं शेयर करूंगा। एक है बैंड 6 टू 6.5। अगर आपका टारगेट है 6 टू 6.5 तो आप ये आंसर यूज़ कर सकते हैं। अगर आपका टारगेट 7 प्लस है तो आपके साथ मैं एक और आंसर शेयर करूंगा। So that depends on your target, कि जो भी आपका टारगेट है तो आप अपने हिसाब से उनको चूज कर सकते हैं। Well, people go fishing for relaxing and enjoyment. This is the best way to be in the nature and enjoy with family. Fishing is very interesting activity to do with family. कि जो फिशिंग है लोग रिलैक्सिंग के लिए करते हैं, एंजॉयमेंट के लिए करते हैं और नेचर के साथ कनेक्ट होने का बहुत अच्छा तरीका है, एंजॉय करने का अपनी फैमिली के साथ, और बहुत ही इंटरेस्टिंग एक्टिविटी है जब आप अपनी फैमिली के साथ करते हैं या फिर आप अपने फ्रेंड्स के साथ भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, right. So let's see the sample answer for band 7 plus. Same question, why do people go fishing? And here we go. I guess, सबसे पहले यहाँ पर देखिए मैंने जो यहाँ पर यूज़ किया I guess, ऊपर यूज़ हुआ वेल। वेल बहुत ही कॉमन, मैं कहूँगा कि स्टार्ट करने के लिए एक ऐसा शब्द है जो बहुत स्पीकिंग में बहुत कॉमन है, जो अक्सर स्टूडेंट्स यूज़ करते हैं। बुराई कुछ भी नहीं है, लेकिन I guess ये थोड़ा सा मैं कहूँगा कि ये अनकॉमन है, ये थोड़ा लेस कॉमन है, ये कम स्टूडेंट्स यूज़ करते हैं, तो आप यूज़ ज़रूर करें। I guess करके शुरू करें कि मुझे लगता है शायद, I guess people go for fishing for a number of reasons. ये कुछ कारण हैं जिनके लिए लोग जाते हैं। वन ऑफ देम, उनमें से एक है to take fresh air. Fresh air का एंजॉय करना, ताज़ी हवा के लिए जाते हैं। On top of that, on top of that जब आपको इंफॉर्मेशन ऐड करनी है पार्ट वन में, इवन आप ये क्यू कार्ड में भी यूज़ कर सकते हैं, right. It's also best way to recharge your batteries. Recharge your batteries बहुत ही यूजफुल और अमेजिंग लैंग्वेज है। इसका मतलब है कि जब आप अपने आप को एक्टिव करना चाहते हैं, रिलैक्स करना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल अगर आप कहते हैं कि सारा दिन मैंने ielts की स्टडी की है तो इवनिंग में कुछ टाइम मैं म्यूजिक सुन के अपने आप को एक्टिव करना चाहता हूँ, so you recharge your batteries by listening to music and chillax.
चिलैक्स ये वर्ड चिल और रिलैक्स इन दोनों को बना के बनाया गया है। इसका मतलब होता है चिलैक्स का मतलब होता है कि जब आप चिल भी करना चाहते हैं, इंजॉय भी करना चाहते हैं और रिलैक्स भी करना चाहते हैं, उसको बोलते हैं chillax. Do you like eating fish? Second question. Our answer is yes. I like eating fried fish because it's very tasty. दो आंसर हैं इसके, क्योंकि देखिए एक आंसर हो सकता है कि आप कहें कि सर मैं तो फिश खाती नहीं हूँ, खाता नहीं हूँ, तो उसके लिए आप दूसरा आंसर यूज़ कर सकते हैं in case if you don't. No, I don't like eating fish because our religion doesn't allow us, क्योंकि हमारा जो धर्म है वो अलाउ नहीं करता है। Do you like eating fish? Band seven plus? Absolutely yes. अब एक चीज़ जो स्टूडेंट्स अक्सर करते हैं जिनका टारगेट स्कोर बैंड सिक्स है, देखिए एक चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर आपका बैंड स्कोर सिक्स का टारगेट है तो हो सकता है कि चांसेस फाइव पॉइंट फाइव आने के। एम अपना सेवन प्लस रखें। अब यहाँ पर देखिए एक सिंपल येस, यहाँ पर जैसे आपने अगर यूज़ किया येस, अगर आप एब्सोल्युटली इस वर्ड को यूज़ करते हैं, एब्सोल्युटली इन वर्ड्स को इंग्लिश में कहते हैं इंटेंसीफायर्स। इंटेंसीफायर्स क्या होते हैं कि ये जो इसके साथ वर्ड है उसकी डिग्री को बढ़ा देते हैं। डिग्री का मतलब है, अगर सिंपल भाषा में कहूँ तो उसकी जो वैल्यू है, मान के चलिए कि यस की वैल्यू सौ परसेंट है और आपने एब्सोल्युटली ऐड कर दिया तो इसकी वैल्यू डबल हो जाएगी, टू हंड्रेड परसेंट हो जाएगी, एब्सोल्युटली यस, ठीक है। उसके बाद है but I am not a regular. Regular अब किसको बोलते हैं कि मैं डेली नहीं ये खाता हूँ। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई मुझसे पूछे कि for example by the way अगर मेरे बच्चे के बारे में कोई मुझसे पूछे कि सर जो आपका बेटा है क्या वो चॉकलेट खाता है, does your son eat chocolate, so I would say is regular, is a regular. अगर मैं कहूँ कि he is a regular, that means कि हाँ वो रोज खाता है, he is a regular, right. I am not a regular. Comments में एक चीज़ मुझे ज़रूर बताएँ कि चॉकलेट कोई भी ऐसी चीज़ जिसको लेके आपको लगता है कि ये जो चीज़ है I am a regular for A B C thing, किसी भी चीज़ को लेके आप रेगुलर हैं। सो कमेंट्स में बताएँ कौन सी ऐसी चीज़ है जो आप रेगुलर खाते हैं, I am a regular for उसके बाद डिश या फूड का नाम, right. I prefer to eat fish only in the winter because it's healthier than meat. Okay, so second answer, जैसे मैंने आपको बताया कि दो आंसर्स हैं इसके, एक आंसर है कि हो सकता है कि आप फिश खाते हैं, दूसरा हो सकता है नहीं। सो, जब डायरेक्ट आपको बोलना, जैसे पिक्चर में आप देख सकते हैं, in a word no, no I don't like it, come on, no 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 no, in a word no, direct मना करना हो। Because I come from A B C family, आप यहाँ पर फैमिली, रिलीजन जो भी आप यूज़ करना चाहें आप कर सकते हैं। And I always prefer vegan food. Vegan food वो होता है जिसमें कोई भी एनिमल का प्रोडक्ट ना हो, कोई भी एनिमल से रिलेटेड चीज़ ना हो, right. I can't stand, I can't stand का मतलब है कि मुझे ये, जब आप किसी चीज़ को बहुत ज़्यादा हेट करते हैं, नफरत करते हैं, नहीं नहीं ये चीज़ तो बिल्कुल पसंद नहीं है, I can't stand why people eat fish too. So ये सिर्फ एक ओपिनियन है, राइट।
Okay, next question we have, where can you see fish? कि आप fish कहाँ देख सकते हैं? Band 6 to 6.5. Here we go. I think you can see fish in the sea and in non-veg restaurants or non-vegetarian restaurants. There's also a fish market in my hometown. Let's see the simple answer for band 7 plus. Well, there are multiple places, multiple places की काफी सारी जगह हैं ऐसी where you can see fish, but I would say, I would say ये आपको बता दूं कि एक लिंकिंग फ्रेज है जो जोड़ता है आपकी बात को, फ्लुएंसी में आपके काम आता है। जब फ्लुएंसी में आपको स्कोर मिलता है तो ये चीज़ें नोट होती हैं। I would say depends on the fish too, कि ये डिपेंड करता है फिश के ऊपर भी कि फिश को कहाँ रहना है। Some can be seen in the sea, कुछ ऐसे इनको सी में देखा जा सकता है, and some in the rivers. I have also seen, अभी इसको हाईलाइट करने का क्या मतलब है? इसको हाईलाइट करने का मतलब इसलिए है कि मैंने हाईलाइट इसको येलो में इसलिए किया है क्योंकि ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। बहुत कम स्टूडेंट्स हैं जो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस को यूज़ करते हैं ielts speaking में, और आपको पता होना चाहिए कि आपकी ग्रामर का स्कोर जो है वो 25% है। आपके जब ओवरऑल स्कोर मिलता है आपको तो वो 25% है। So it's always great to use and to show wide range of, uh, grammatical structures to IELTS examiner, right? Them in the aquarium too. Okay. Alright guys, so that's the end of today's video. और अगर आप इस तरीके का कंप्लीट जनवरी to April 2024 जितने भी लेटेस्ट क्यू कार्ड्स हैं, इंट्रो क्वेश्चंस, फॉलोअप्स, तो अगर आप उनके पीडीएफ प्लस इस तरीके के वीडियो देखना चाहते हैं तो उसके लिए आप मेरा एक कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं जनवरी to April 2024। और इसका फ्री में पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना ना भूलें। आप मेरा व्हाट्सएप चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपके पास टेलीग्राम नहीं है तो व्हाट्सएप चैनल भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, link is in the description below. फिर भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम है कुछ भी ज्वाइन करने में या स्पीकिंग से रिलेटेड अगर आप या ऑनलाइन ielts classes ज्वाइन करना चाहते हैं मेरे साथ, so my WhatsApp number is on the screen. Feel free to text me on my WhatsApp. Thank you very much for watching and listening to Arun Vashisht.